हेलो किसान भाइयों, आज फिर से एक वीडियो लाई है जिसमें मैं आपको जानकारी दूंगा। आज तो पहली बार आप जब खेती करते हैं तो आप किस प्रकार की खेती करेंगे तो आप फेल नहीं होंगे, वरना आप फेल हो जाएंगे और बहुत सारी समस्या आती है, तो आपको जानकारी लेना बहुत ज़रूरी है। तो मैं किसान भाइयों आज ऐसे वीडियो लेके आया हूँ जिसमें आप सरल तरीके से, आसान तरीके से खेती कर सकते हैं और बम्पर उत्पादन भी ले सकते हैं, वो भी लॉन्ग टाइम। हम 10-12 साल तक एक बार लगाए फसल तो आप 12 साल तक हार्वेस्टिंग कर सकते हैं और अच्छी कमाई कर सकते हैं और आप कभी फेल नहीं होंगे। उसमें ज़्यादा कीट भी नहीं लगता और ज़्यादा समस्या भी नहीं आती, सिर्फ खाद और पानी ही देना है और कीटनाशक का भी ज़रूरत कम ही पड़ता है। तो किसान भाइयों एक ऐसी खेती है जो आप हर दिन आप हार्वेस्टिंग करके अच्छा पैसा पैसा कमा सकते हैं और हर दिन तीसरे दिन भी आप इसकी हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। तो किसान भाइयों ऐसी खेती जिसमें कोई वायरस या कोई कीट नहीं लगता, सिर्फ इसमें लीफ माइनर और चमगादड़ जो पत्ते खाते हैं वहीं लगते हैं और उसी को ही कंट्रोल करना है। तो हम लॉन्ग टाइम खेती करेंगे तो अच्छी इनकम भी आएगी और हम कभी फेल नहीं होंगे। तो आप देख सकते हैं पत्ते पे थोड़ा लीफ माइनर दिखाई देंगे होंगे और आपको और कुछ नहीं कीटनाशक का प्रयोग करना है, इसमें कोई कीट नहीं ज़्यादा लगता है। और आप देख सकते हैं इसमें जो बम्पर उत्पादन भी करते हैं हम, तो इसमें सिर्फ खाद और पानी ही चलाना है और अच्छा एक मचान बना देना है जो लंबे समय तक हमारा मचान चलता है। जैसे हमारे तार अच्छा ले लेने का और बाम्बू भी अच्छा ले लेने का, और आप चाहे तो पक्का मचान भी बना सकते हैं और लॉन्ग टाइम तक आप खेती करके अच्छा इनकम कमा सकते हैं। मार्केट में सबसे ज़्यादा Kundaru की ज़्यादा डिमांड होती है और हर दिन उसको बेचते हैं और व्यापारी घर तक लेने के लिए भी आते हैं और अच्छा अच्छा रेट भी मिल जाता है। तो इसमें उत्पादन भी बम्पर होता है और उसमें ज़्यादा कोई समस्या नहीं आती है। तो कई बार किसान भाइयों ने देखा होगा कि नए जो किसान खेती करते हैं वो पहली बार ही फेल हो जाते हैं, फिर वो खेती नहीं कर पाते, क्योंकि कई सारे किसान भाई कहीं कहीं से पैसा लाते हैं, कभी बैंक लोन लेते हैं, कभी ब्याज दर पे खिला के खेती करते हैं। इन किसान भाइयों को मेरा रिक्वेस्ट है कि पहले जब आप खेती करेंगे Kundaru की ही खेती करें, क्योंकि उसमें प्रॉफिट भी अच्छा है और आप कभी फेल नहीं होंगे। ये मेरी आपसे सलाह है। जब मैं पहली बार खेती किया और मुझे कुछ एक्सपीरियंस नहीं था, तभी मैंने Kundaru की खेती लगाई, क्योंकि मुझे अच्छा लगा Kundaru की खेती करना और उसका रेट भी मार्केट में अच्छा मिलता है और उसमें ज़्यादा कोई समस्या नहीं आती। सिर्फ मचान आपको मजबूत बनाना है और हमें लॉन्ग टाइम तक खेती करना है तो इसी को चयन करना है। एक बार उसमें सीड लगा दिया तो उसमें 10-15 साल तक हम उसमें कोई सीड नहीं लगाना पड़ता, वहीं सीड से हमारा वहीं बेल से अपना काम चल जाता है। सिर्फ अपने को ऊपर से कट करके रख देना है ताकि इसमें जो नई ब्रांच आती है उसमें पत्ते पत्ते पे Kundaru लगता है। आप देख सकते हैं बहुत सारे Kundaru लगे हैं मेरे खेत में।
जब गर्मियों की सीज़न आती है तो Kundaru की डिमांड बढ़ जाती है, जैसे बारिश में भी Kundaru की डिमांड बढ़ सकती है। आप देख सकते हैं किसान भाइयों, मैंने लगाया कम से कम पंद्रह साल तक हो, का ये मेरा सीड है, जो बेल है वो मैंने लगाया था, मेरा पंद्रह साल हो चुका है, उसमें ही मैं अपनी खेती कर रहा हूँ। तो आप इस प्रकार से खेती करके अच्छा इनकम कमा सकते हैं। Kundaru के दो प्रकार के हमें बेल मिलेंगे, एक हाइब्रिड यानी एक देसी। तो हमें जब सबसे ज़्यादा मार्केट में डिमांड देसी की है तो देसी Kundaru की सीड अच्छी लेना, जिसमें लंबा और उसमें थोड़ा वाइट जैसा दिखने वाला वही यूज़ करना, ताकि उसमें मार्केट में अच्छी डिमांड है और उसमें तुरंत बिक भी जाता है। Kundaru की खेती करते ही यानी tindora ki kheti करते हैं, एक बार आपको सिर्फ खर्चा करना पड़ेगा, बाद में वो दस साल पंद्रह साल तक अपना मचान भी चलेगा और बेल भी चलेगा। तो किसान ये हुई ना फ़ायदेमंद की बात। तो मैं इसी प्रकार से खेती करता हूँ अपने खेत में और अच्छा इनकम कमा सकता हूँ। और आपको लिए मैं एक ऐसा वीडियो बनाया जिसमें जो नए किसान है, जो युवा किसान है, जो कई बार फेल हो जाते हैं और खेती नहीं करते। तो वीडियो अच्छा लगा तो मेरी वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना।